दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं payme India से आप लोन कैसे लेंगे और कैसे इस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं payme India की तरफ से हमको आठ हजार रुपये का पर्सनल लोन मिला है। अगर आपको payme India से लोन मिलता है तो साथ के साथ इस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये पूरी प्रोसेस कैसे होती है, payme India के अंदर लोन कैसे अप्लाई किया जाता है और इस पैसे को आप अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफर करेंगे, इस वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल्स में समझने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं payme India में लोन कैसे अप्लाई किया जाता है। अपने मोबाइल के अंदर payme India app install करना है। उसके बाद आप ऐप को ओपन करेंगे। जैसे ही आप payme India app को ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जितनी भी परमिशन आती जाएगी आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे नीचे एक I agree आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप I agree के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने payme India का लेटेस्ट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है। उसके यहाँ पे देखिए गेट ओ टी पी के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट ओ टी पी के ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी मोबाइल नंबर देंगे उसके ऊपर एक ओ टी पी आएगा, उसको आप यहाँ पे डालेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमने ओ टी पी डाल दी है। उसके बाद आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक रेफरल कोड देना होगा। तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक रेफरल कोड प्रोवाइड करा दूंगा, उसको आप यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद क्लिक here to continue के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप ईमेल I D डाल देंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना पेन नंबर देना है। कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपना पेन नंबर देंगे तो यहाँ पे देखिए अगर सही पेन नंबर देंगे तो यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा, अगर आप गलत देंगे तो यहाँ पे रेड आपको शो करेगा। यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे।
के सामने जो भी आपकी लिमिट रहेगी वो आपको शो करेगा। यहाँ पे दोस्तों जो भी लिमिट रहती है वो अप टू लिमिट रहती है, यानी कि इतने तक का आपको लोन मिल सकता है। तो हो सकता है आपके केस में कुछ डिफरेंट लिमिट यहाँ पे शो करे, आपको हो सकता है पचास हज़ार रुपये शो करे, एक लाख रुपये शो करे। तो यहाँ पे आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अपना आधार कार्ड वेरीफाई करना होगा। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आप अपना आधार नंबर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन इनेबल हो जाएगा गेट ओ टी पी, आप के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप गेट ओ टी पी के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उसके ऊपर एक ओ टी पी आएगा, उसको आप यहाँ पे डालेंगे। जैसे ही दोस्तों आप ओ टी पी अपना वेरीफाई करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, वेरीफाई सक्सेसफुली। यहाँ पे आपका आधार कार्ड सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है। जैसे ही दोस्तों आप अपना आधार कार्ड वेरीफाई करा लेंगे उसके बाद यहाँ पे आपको टेक ए लाइव सेल्फी यहाँ पे देना होगा। तो आप अपने मोबाइल के ऊपर लाइव सेल्फी यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो उसके लिए आप यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। Then आपको अपनी सेल्फी अपलोड करके वेरीफाई करा देना है। जैसे ही आप सेल्फी वेरीफाई करा देंगे फिर से आपको यहाँ पे वेरीफाई सक्सेसफुली का मैसेज शो करेगा।
जैसे ही आप वेरीफाई करा लेंगे तो जो भी आपकी फाइनल लिमिट वो यहाँ पे शो कर देगा। तो ये फाइनल अमाउंट है वो अपने बैंक अकाउंट में इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं। अप्लाई now के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई now के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा। यहाँ पे दोस्तों वो अमाउंट आपको डालना है जो अमाउंट आप अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर करना चाहते हैं। हमारा आठ हजार का लिमिट अप्रूव हुआ है तो हम यहाँ पे आठ हजार भरेंगे। रीपेमेंट डेट आपको चुनना होगा, यहाँ पे कब रीपेमेंट डेट रखना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ डेट आ रही तो इनमें से कोई एक डेट आप रख सकते हैं। मैं यहाँ पे एक डेट चुन लेता हूँ। नीचे आपको एक ऑप्शन दिखा रहा होगा रीजन For Loan, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ड्रॉप डाउन मेनू ओपन होगा, कोई सा भी एक रीजन चुन लीजिएगा जिसके लिए आप लोन लेना चाह रहे हैं। मैं यहाँ पे मेडिकल वाला चुन लेता हूँ, मेडिकल इमरजेंसी। नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा कंटिन्यू, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो payme India का यहाँ पे लोन एग्रीमेंट आ जाएगा। यहाँ पे आप एक चेकबॉक्स लगा देंगे, नीचे एक ऑप्शन इनेबल हो जाएगा कंटिन्यू, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा ई साइन कंप्लीट हो चुका है। नीचे एक ऑप्शन है ई mandate, तो ई mandate हमारा बचा हुआ है। तो दोस्तों ई mandate हम लोग इसलिए सेट करते हैं ताकि हमारी ई एम आई अपने आप हमारे बैंक अकाउंट से कट जाए, हमको मैन्युअली जाके पे ना करना पड़े और हमको अननेसेसरी पेनल्टी भी लोन लेंडर की तरफ से हमारे ऊपर ना लगाई जाए। ई mandate करने के लिए यहाँ पे एक चेक बॉक्स दिख रहा होगा, आप एक बार इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने payme India का mandate वाला पेज ओपन हो जाएगा। इसको दोस्तों आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे। जैसे आप नीचे स्क्रॉल कर देते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन आपको चूज करना होगा किस चीज से आप ई mandate करना चाह रहे हैं। आप नेट बैंकिंग से करना चाह रहे हैं तो नेट बैंकिंग के ऊपर, अगर आप डेबिट कार्ड से करना चाह रहे हैं तो डेबिट कार्ड के ऊपर। तो दोस्तों ज्यादातर लोगों के पास नेट बैंकिंग नहीं रहता तो इसलिए हम लोग डेबिट कार्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप एक चेकबॉक्स लगा देंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन इनेबल हो जाता है प्रोसीड, आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी बैंक की तरफ से आपके नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे भरना है। Then आपको यहाँ पे कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इतना करेंगे तो पाँच मिनट के अंदर पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी काफी अच्छी लगी होगी। फिर भी payme India से रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल है या कुछ चीजें आपको नहीं समझ आ रही तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा एक जनमन रिप्लाई देने की। चलिए मिलते हैं और किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।